नमस्कार, स्वागत है आप सभी का हमारे यूट्यूब चैनल में। और आज हम बना रहे हैं गेहूं के आटे की और गुड़ की खस्ता पूड़ी। बहुत ही स्वादिष्ट और महीनों तक हम इसे स्टोर करके रख सकते हैं। ये बिल्कुल भी ख़राब नहीं होंगी, बहुत ही सॉफ्ट बनेंगी। तो इससे बनाने के लिए सबसे पहले मैंने लिया है ये गुड़। तो आप देख सकते हो, गुड़ को इस तरह से थोड़ा छोटा टुकड़ा करके और पानी में भिगो करके छोड़ देंगे। तो यहाँ पे मैंने दो पीस गुड़ लिए हैं और इस तरह से इसको तोड़ करके और इस एक गिलास पानी के अंदर इसे भिगो करके छोड़ देते हैं। तो यहाँ पे मैंने लिया है डेढ़ सौ एम एल पानी और इस तरह से इसको भिगो दिया है। अब हम इसे एक उबाल आने तक बॉईल कर लेंगे ताकि जो गुड़ है वो पिघल जाए। तो अभी आप देख सकते हो, गुड़ को मैंने गैस पे टिका दिया है और इसके अंदर से जो उबाल है वो आने लगे हैं। तो गुड़ अच्छे से उबल गया है, पानी जो है वो, और गुड़ भी पिघल गया है। तो अब हम गैस का फ्लेम बंद कर देते हैं और इसको ठंडा करते हैं। दूसरी ओर मैंने लिया है गेहूँ का आटा। ये वही आटा है जिससे कि हम रोटियाँ बनाते हैं। तो एक बाउल गेहूँ का आटा और इसके अंदर एक चम्मच मोइन के लिए तेल डाल देते हैं। अब हम हाथों से इसको अच्छे से मिक्स करेंगे। इस तरह से मोइन को आटे के अंदर अच्छे से मिक्स करने के बाद जो गुड़ का पानी है उसे हम आटे को सान लेंगे। जैसे हम नॉर्मल पानी से सानते हैं वैसे ही हम यहाँ पे गुड़ के पानी से सानेंगे। गुड़ के पानी को मैंने छान लिया है और छान करके लेना है। तो इस तरह से ठंडा होने के बाद गुड़ के पानी को छान लें और उससे एक अच्छा सा डो तैयार कर लें। डो हमारा नहीं बिल्कुल टाइट रखेंगे, ना ही लूज रखेंगे। इसको बिल्कुल जैसे हम रोटी का आटा होता है उससे थोड़ा सा टाइट लगाएँगे। तो डो बिल्कुल से तैयार है। इसको हमने आधे घंटे के लिए रेस्ट पे छोड़ दिया था और अब ये बिल्कुल से तैयार है, एकदम से सॉफ्ट बन गया है। तो हम इसकी लोई तोड़ लेते हैं। लोई तोड़ने के बाद हम इसे बेलेंगे। तो इस तरह से एक एक लोई तोड़ करके हम इसको बेल लेते हैं और किसी भी ढक्कन की सहायता से इसके जो कॉर्नर्स है ख़राब वो हम कट कर देते हैं और इस तरह से पूड़ी कट कर लेते हैं। पूड़ी के अंदर हम फोक से इस तरह से होल कर देंगे ताकि पूड़ी फूले नहीं। तो इस तरह से फोक की सहायता से आप इसमें होल बना दें ताकि ये फ्राई करते समय फूले नहीं। इस तरफ़ तेल भी हमारा गर्म है तो हम तेल के अंदर पूड़ियाँ डालते जाएँगे। एक एक करके चार या पाँच पूड़ी एक बार में आसानी से फ्राई हो जाती है। तो दोस्तों, अभी तक आप नए हो, हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हुआ है तो प्लीज़ आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। इस चैनल में आपको बहुत ही अच्छी अच्छी रेसिपीज मिलेगी। तो इस जैसे ही पूड़ियाँ एक तरफ से थोड़ी सी फ्राई हो जाती है, हम इनको पलट देते हैं और दूसरी ओर से भी पका लेते हैं। तो इस तरह से थोड़ा उलट पलट करके हम पूड़ियों को पका लेंगे और जब ये हल्की हल्की खस्ता करारी होने लगेगी तो हम इन्हें बाहर निकाल लेंगे। तो आप देख सकते हैं पूड़ियों का जो कलर है वो चेंज होना शुरू हो गया है और ये अच्छी तरह से गोल्डन ब्राउन हो गई है। दो मिनट के अंदर आपकी पूड़ियाँ इस तरह से अच्छे से फ्राई हो जाती हैं। तो आप इन्हें किसी झारे की सहायता से बाहर निकाल लें और इनका एक्स्ट्रा ऑयल है वो झाड़ लें। तो अब हम इन्हें टिश्यू पेपर पे निकाल लेते हैं और ताकि इसका जो के अंदर बिल्कुल भी तेल ना रहे। और इसी तरह से हम अपनी सारी पूड़ियाँ जो है वो फ्राई कर लेते हैं। तो हमारी पूड़ियाँ बहुत ही खस्ता और करारी बनी है। दोस्तों, आपको हमारी वीडियो पसंद आई तो लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा, कमेंट कीजिएगा। Thank you. मैं आपको एक पूड़ी तोड़ तोड़ के दिखा रही हूँ। देखिए कितनी सॉफ्ट है, हाथों की सहायता से बिल्कुल ऐसे टूट रही है। तो आज की वीडियो पसंद आई हो तो लाइक ज़रूर कीजिएगा। Thank you.